पोस्ट ऑफिस की मासिक आय योजना एक ऐसी स्कीम है जिसके जरिए आप हर महीने आमदनी कर सकते हैं। सरकारी गारंटी वाली इस डिपॉजिट स्कीम में सिंगल और जॉइंट अकाउंट की सुविधा मिलती है। सिंगल अकाउंट में अधिकतम 9 लाख रुपए और जॉइंट अकाउंट में अधिकतम 15 लाख रुपए तक जमा किए जा सकते हैं। अगर आपके पास भी अच्छी खासी सेविंग है या पति पत्नी मिलकर अच्छी खासी आय कमाते हैं तो अपने बुढ़ापे का सहारा बनने के लिए पोस्ट ऑफिस की इस स्कीम में निवेश कर सकते हैं, जिससे कि आपको हर महीने नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की कमाई होगी। पोस्ट ऑफिस की इस स्कीम में आप अधिकतम पाँच साल के लिए पैसे को जमा कर सकते हैं। इस अमाउंट पर मिलने वाले ब्याज से आपकी कमाई भी होती है और आपका डिपॉजिट किया हुआ जो पैसा होता है वो भी सुरक्षित रहता है। जॉइंट अकाउंट के जरिए आप अधिकतम नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ कमा सकते हैं और ये स्कीम रिटायर्ड लोगों के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। अगर पति पत्नी मिलकर इसमें निवेश करे तो अपने लिए मंथली इनकम का अच्छा खासा इंतजाम कर सकते हैं। दरअसल पोस्ट ऑफिस की इस स्कीम का पूरा नाम national saving monthly income account है। मौजूदा समय में इस स्कीम के तहत रकम जमा करने पर सात दशमलव चार प्रतिशत के हिसाब से ब्याज मिल रहा है। अगर आप इसमें जॉइंट अकाउंट ओपन करवाते हैं तो पंद्रह लाख रुपए तक डिपॉजिट कर सकते हैं और इसके ऊपर आपको सात दशमलव चार फीसदी के हिसाब से ब्याज अगर मिलता है तो पूरे साल का एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये की गारंटीड कमाई हो जाती है और पाँच सालों में यानी कि पाँच लाख पचपन हज़ार रुपये तक कमा लेंगे। ब्याज से होने वाली सालाना कमाई एक लाख ग्यारह हज़ार को अगर बारह हिस्सों में बांटा जाए तो नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति महीने की कमाई हो जाती है। अगर आप इस पोस्ट ऑफिस की स्कीम में सिंगल अकाउंट खुलवाते हैं तो इसके लिए नौ लाख रुपए तक डिपॉजिट अधिकतम किए जा सकते हैं, जिसके ऊपर सालाना ब्याज छियासठ हज़ार रुपये, छियासठ हज़ार छः सौ रुपये मिलता है और इस हिसाब से पाँच सालों में तीन लाख तैंतीस हज़ार रुपये की कमाई हो सकती है। और इस तरह से एक प्रति महीने की कमाई अगर देखी जाए तो पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये होती है। इस स्कीम का फायदा देश का कोई भी नागरिक ले सकता है। बच्चों के नाम पर भी अकाउंट खोले जा सकते हैं। बच्चा 10 साल से कम उम्र का है तो उसके नाम पर भी उसके माता-पिता की मंजूरी और या फिर कानूनी अभिभावक अकाउंट खोल सकते हैं। बच्चे की उम्र 10 साल होने पर वह खुद भी अकाउंट का संचालन का अधिकार पा सकता है। बता दें कि इस अकाउंट के लिए आपको पोस्ट ऑफिस में इसके लिए अलग से अकाउंट खुलवाना होता है और इसको सेविंग अकाउंट बोला जाता है। पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट खुलवाना होता है। इस अकाउंट को खुलवाने के लिए आईडी प्रूफ के तौर पर आधार कार्ड और पैन कार्ड देना अनिवार्य है।
पोस्ट ऑफिस की इस स्कीम में अगर आप पाँच साल से पहले पैसा निकालना चाहते हैं तो ये सुविधा भी इसके अंदर शामिल है, लेकिन ये सेवा एक साल के बाद में मिलती है। यानी कि अगर आपने ये स्कीम में पैसा लगाया है तो एक साल के बाद आप पैसे को निकाल सकते हैं, स्कीम को बीच में बंद करवा सकते हैं। लेकिन इसकी एक शर्त भी है, अगर आप एक साल के बाद में पैसे इस स्कीम को तुड़वाते हैं, पैसे निकलवाते हैं, तो डिपॉजिट की गई अमाउंट के ऊपर दो प्रतिशत का ब्याज काट के आपको पैसे वापस मिल जाते हैं। लेकिन अगर तीन साल तीन साल के बाद अगर आप पैसे निकालते हैं तो आपको एक प्रतिशत का ब्याज चुकाना होता है। अगर आप पाँच साल के बाद में वापस इस स्कीम का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो आपको नया अकाउंट खुलवा के वापस अपने पैसे को जो है इसमें जमा करके इसका फ़ायदा आगे भी कंटिन्यू ले सकते हैं। तो इस तरह से जो लोग रिटायर्ड लोग हैं, जिनके पास अच्छी खासी इनकम सोर्स है, पैसे आ रहे हैं, वो लोग इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। खास करके पति पत्नी दोनों मिलकर इस स्कीम में निवेश कर सकते हैं, जो कि आपकी एक मंथली इनकम का सोर्स बन सकता है। तो उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके अवश्य बताइएगा।